हेलो फ्रेंड्स मैं हूं शद्धा आपका मेरे किचिन में स्वागती आज मैं आपके लिए फिरसेग बनी रेसिपी लिए आज हम बनाने वाले मुंबाई का फीमस बटाटा वड़ा एकदम स्ट्रीट स्टाइल में इसे आप आलू के बॉंडे भी बोल सकते हैं एकदम इजी बने छाइड बने में बहुत ही टेस्ट हुए आपको मिल जाएगा पर जैनल पर भीज और सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो अच्छा लगेगा तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो चलिए हम बटाटब बड़ा बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए आप देखिए मैंने ये half kg आलू ले लिए इसको अच्छे से मैंने धो लिए अब हम इसको एक कुकर में रखे इसको उबाल लेंगे तो यह देखिए इस तरह से हम कुकर में डाल दिये और अब मैं इसी में पानी डाल देती हूँ तो हमें बहुत ज्यादा इसमें पानी नहीं डालना है नहीं तो आलू के ओगन बहुत पानी पानी से हो जाएगा तो हमें इसमें पानी ज्यादा नहीं डालेंगे करीबन एक कप कि जतना पानी डालेंगे और इसको हम उबलने के लौइं चड़ा देते जार ले तो यह देखिए हमस में चड़ा लेए अब उसको हम पका ले रहे तक आलू बॉयल्ड हो रहे तो आगे की तियारी करेते इस तरह से देखिए मैं इसमरें द्दाट बिर नहीं को गष्ट आयां इसको विए इस ना नख जो मैंदRAK की इ Smells coord कर लए इसके जो थे मिकल के लें इसे का उई संग Hovorka क्यों को 6-3 मैं सब कर लिया कवर कर लें और इसके कविक्षन सब्सक्राइब only cookie के इसका हमने इस तरफ से तरथा इस तरह से तयार करिये हम इससे बहुत सिकना नहीं पॏ शना उसको當 मैं ऑं साइड में नगते हैं अल्व थैंड हुआ या नहीं कि इस एक आलू थैंडा यह देखिए शीकन देर्फोगे में इसके चलका निकाल देखिए मैं ठंडा हो गया है तो मैं इसको हाथ से ही इस तरह से मैश कर ले रही हूं तो आप देखिए इस तरह से मैंने सारे आलो को इस तरह से मैश कर लिये हैं अब हम इसको साइड में रखते हैं है आपि एक पैंच अड़ा ले इसको हम गरम कर लेते हैं और इसी में हम इसमे डालेंगे इस तरह से दो चममच ओएल को भी हम गरम होने देते हैं अभी ओइल गरम हो गाइश में इस तरह से एक चममच यह राहिक Citizens पानने ड़ोंगी इसको भी हम जहतकने देते हैं और इसी में इस तरह ऐग्यान हमकी तर में चमाचे कुटा हुआ धन्या यह मैं को मिक्सन जुट हो पीरिंगर के यह कृत आ लालेका इस तरह से इसको हम बून ले रहे हैं а कि फोड़े से कुछ कडी पत्टेथे इसको मैं बारिक कट लीथी इसको ७ी ढाल दे रहे है और इसी मैं इस तरह से फोर टो फाइफ पेंच हम इसमें हिंग डालेंगे और इसी के साथ मैं ढालूँ environment आदा चमचे, हल्दी पाउडर, बस यह सारी चीजों को हम डाल के अच्छे से इस तरह से इसको एकदम लो फ्लेम में इसको हलका सा मसाले को इस तरह से हम पका लेंगे अब यह मसाला भी अच्छे से भुन गया है, इसमें से बहुत बनिया सी खुसबू भी आ रही है, अब मैं गयास का फ्लेम को ओफ करूँगी हम ने फ्लेम को ओफ कर दिये, अब जो हमने आलू को मैश करके रखे तो उसमें हम डालेंगे इसको और अब हम इसी में इस तरह से यह मसाले को हम इसमें डाल देते हैं, और फिर हम अच्छे से इसमें आलू में मिक्स करेंगे इसको और इसी में इस तरह से यह हमने हर अधन्य को कट करके रखे तो इसको भी हम डाल दे रहे हैं और इसी के साथ एकटमश नमक या आप नमक शौद्रल फी AP Leka सकते हैं और इस तरह से हम यह सारी चीजु को अच्छे से मिक्स कաूले जो है कीषारे मसाले जो है इसको हम अच्छे से इस तरह dalू में मिक्स का ले रही है तो यह देखिए इसको मैंने अच्छे से सारी चीजों को हमने आलो में अच्छे से मिक्स कर लिया तो आप देख सकते हैं बहुत बढ़ियां से यह मिक्स हो गया है और इस तरह से हमने नमक भी जो डाले थे वह भी अच्छे से मिक्स हो गया है तो आप देखिए देखने में के स्ट्रीट स्टाइल में आज बना रहे हैं इसको और यह बहुत ही इजी तरीके से यह बन जाता है तो इस तरह से अब हम इसके इस तरह से यह हम इसके बॉल्स तयार कर लेंगे तो आप देख लिए इस तरह से मैं थोड़ी से इसको बड़े बना रहे हूं तो हम इस तरह से सार और में गछाने सारे वड़े बना के रख लिए आप हम साइड में रख रहे हैं आप हम यस साइड में ईसका बाउल ले लेते हैं इसमें इसरिये देड़कस बाल लेए ह्नई तो लिए जैन फर्म एप सब fiscal शाहा हूंद रह सब् lavIta इसयुक्प और ठोट्स यह और अब में इस तरह से one फोर चम्माच ये बेकिंग पौर डालूंगी और यह सारे चीजों को इस तरह से मिंक्स कर ले रहे हैं फिर हम इसमें पा helpful किसका गोल तियार करेंगे और अब में इसले करके कफाने इसका घोल त्यार करेंगे कि इसका गोल के तो गोल करेंगे तो यह थेखिए यह हमारा गोल तो पानी थोड़े से ऑक पने इसको फैटे। साइड में रख रहे हैं और इस तरह से हम इसको हाँ से इस तरह से घुमा लेंगे अच्छे से फेट लेंगे इसको तो, यह हमार घोल तहार है, तो आप देखिए इसकी इसकी कंस्टेंसी, न यह बहुत ज्यादा पत्ला है , Ne यह बहुत ज़्यादा गाड़ा है तो यह जब हम इसमें वड़ा डालेंगे तो यह बहुत अच्छे से कोट हो जाएगा अम इसको साइड में रख रहे हूं तो यह देखिए बैटर के अब कंस्टेंसी देख रहे हैं न यह गाड़ा है न यह पतला है जब हम इसमें वड़ा Protee is the socialist and added there यह अभी हमने इस तरब से कॉरेंडर के सम्पत्तिं डाल दिये और आम में इस तरब से 5 लेसोन के कली ले ले ? 1 इन्ष अद्रकर तुकट तो ग्रीन चेली अप्चीली अपने टेश्के कद्शक्या कर सकते हैं कोड़ने के पत्ति इस में कुछ बाइस से और अब मैं यस posi lemon के जूसे और हाफ lemon के जूसे और इसमें हम नमक क्विशब डालेंगे और अब ये आधा चम्मत नमक क्विशब डाल गया है अब मैं इसमें डाल देती हूं सर्षी तीन-चार चम metrics अब इच्श को ढखर लगा की इसकी चटनी त्यार कर ले Queens अब से चलके लेते हैं तो ये देखिए यह हमारी चटनी त्यार हो गई है इसको भी में रख रहे हैं अब यह हम खड़ाई में तेल चढ़ा दिए इसको हम गरम होने दिया तेल भी हमारा गरम हो रहा है तो यह देखिए यह मारा बैटर आपको हात नहीं लगाने का मने हम अब इसको चमज इस तरह सच्छे तरह से अडिप करके, और फिट डारेक्ट। इस को ओल में डाल की तरफ, पहले इस तरह से हम हलकसे डाल की शैकल, तरह सुझे, ऑप ऑन इसमा को डाल को डालेंगे तो इसी तरह से Mitchell आफ नाल की जाओने तो तो हल वान की फूर लेमा. करते ना तुह अरशना। इस तरह से मैं औलते जाऊंगी मेर्ट दाल बार में आविए ता प आप डेखे तरफ पिरए तरफ कर देखे गहान तरफ इसी तरह से हम इसको उलट पलट करके उच्छा इसको फ्राई कर लेंगे तो यह देखे यह हमारा वड़ा क आप देख रहें दोनों तरफ से बहुत अच्छे से शिख गया है अब इसको हम निकाल ले रहे है एक प्लेट में इ यह देखिए यह हमारा गरम गरम वटाटा वड़ा बन कर तयार है आप इसे आलू बॉंडा भी बोल सकते हैं एक दम इजी तरीकियों से बहुत ही टेस्टी इसके साथ देखिए ग्रीन चट्नी और मैंने यह केचप रख दिये हैं और मैंने यह इस तरह से ग्रीन चीली को फ्र हुआ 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 है